सो हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम लोग दसवीं कक्षा के बिहार बोर्ड के द्वारा जारी किया गया ऑफिशियली मॉडल पेपर में साइंस का मॉडल पेपर का सोल्यूशन आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गवाए पहला क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। देखिए, आज के इस मॉडल पेपर का पहला सवाल क्वेश्चन नंबर एक में दिया गया है कि निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक है। देखिए, हीरा का जो अपवर्तनांक होता है वो सबसे अधिक होता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर एक का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर दो को देखिए। क्वेश्चन नंबर दो कहता है कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है, यानी अवतल दर्पण में जो फोकस दूरी यानी एफ का जो मान होता है वो धनात्मक होता है या ऋणात्मक होता है। तो याद रखिएगा, अवतल दर्पण की फोकस दूरी माइनस में होती है यानी ऋणात्मक होती है। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तीन को देखिए, कहता है कि किसी लेंस में मुख्य फोकसों की संख्या कितनी होती है। काफ़ी सिंपल सवाल है, किसी भी लेंस में दो मुख्य फोकस होते हैं, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन बी के साथ दो। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर चार कहता है कि दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण उपयुक्त होता है। देखिए, दाढ़ी बनाने के लिए अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर पाँच को देखिए। क्वेश्चन नंबर पाँच कहता है कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी एफ और उसकी वक्रता त्रिज्या आर के बीच में क्या संबंध होता है। देखिए, एफ बराबर होता है आर बाई टू, यानी अवतल दर्पण की फोकस दूरी और उसकी वक्रता त्रिज्या के बीच में एफ बराबर आर बाई टू का संबंध होता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा जी, एफ बराबर आर बाई टू। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर छः कहता है कि निम्नलिखित में से किस लेंस को अभिसारी लेंस भी कहते हैं। देखिए, मैट्रिक एग्जाम पेपर में ये सवाल काफ़ी ही ज़्यादा बार पूछा गया है। याद रखिएगा कि उत्तल लेंस को हम लोग अभिसारी लेंस कहते हैं, वहीं पे अवतल लेंस को हम लोग अपसारी लेंस कहते हैं। यदि अपसारी लेंस पूछा जाएगा तो अवतल लेंस हो जाएगा, यदि अभिसारी लेंस पूछा जाएगा तो उत्तल लेंस हो जाएगा। अब अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सात कहता है कि दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंग दैर्ध्य न्यूनतम होता है। देखिए, इस प्रकार से एक प्रिज्म होता है, ठीक है जी, एक प्रिज्म होता है जिसमें पांच सतहों से घिरा रहता है। प्रिज्म की एक खासियत होती है, जब इस पर श्वेत प्रकाश पड़ता है तो इस प्रकार से ये सात रंगों में विभक्त हो जाता है, जिसमें सबसे जो पहला वर्ण होते हैं वो लाल होते हैं और सबसे निचला जो रंग होता है जी वो बैगनी होता है। तो यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि किस वर्ण का तरंग दैर्ध्य सबसे न्यूनतम होता है यानी सबसे कम होता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे बैगनी होगा, क्योंकि सबसे बड़ा तरंग दैर्ध्य होता है लाल का, सबसे कम होता है बैगनी का। विचलन की बात किया जाएगा तो सबसे अधिक विचलन होता है बैगनी का, तो वहीं पे लाल का विचलन सबसे कम होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा बैगनी।
उसके बाद में कहता है कि तारों का टिमटिमाना प्रकाश के किस घटना को दर्शाता है। देखिए क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही तारों का टिमटिमाना ये घटना होती है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। कितने स्टूडेंट को लगता है क्वेश्चन का राइट आंसर प्रकाश का प्रकीर्णन होगा, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब अगला सवाल क्वेश्चन नंबर नौ को देखिए कि निम्नलिखित में से किसमें प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है। काफ़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है और कितना होती है तो तीन गुने दस पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड होती है। तो यहाँ पे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, निर्वात में। और इसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर दस कहता है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम होती हैं। देखिए प्रकाश के अपवर्तन की बात की जाए या प्रकाश के परावर्तन की बात की जाए, प्रत्येक स्थिति में प्रकाश के परावर्तन एवं अपवर्तन के दो नियम होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा दो। और इसके बाद में अगला सवाल कहता है कि जल विद्युत संयंत्र किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने का कार्य करता है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए विद्युत जल संयंत्र जो है ये स्थितिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने का कार्य करता है। और इसके बाद में कहता है कि जलता हुआ मोमबत्ती बदलता है, यानी जलता हुआ मोमबत्ती किसमें बदलता है, तो ये रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश की ऊर्जा में बदलने का काम करता है। तो क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तेरह को देखिए, कहता है कि एक विद्युत सेल से धारा प्राप्त करने पर इसके सिरों के बीच विभवांतर का मान बहुत वाहक बल की तुलना में हो जाता है। तो यहाँ पे क्या होगा, अधिक होगा, कम होगा, दोगुना होगा या इनमें से कोई नहीं होगा। तो याद रखिएगा कि विद्युत सेल से धारा प्राप्त करने पर इसके सिरों के बीच विभवांतर का जो मान होता है इसके वाहक बल की तुलना में कम हो जाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और इसके बाद में कहता है कि प्रतिरोध का मान बढ़ाने के लिए प्रतिरोधकों को जोड़ा जाना चाहिए। देखिए प्रतिरोध का मान बढ़ाने के लिए प्रतिरोधकों को श्रेणी क्रम में जोड़ना चाहिए। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा, श्रेणी क्रम। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन पंद्रह कहता है कि विद्युत चुंबक बनाने के लिए किस छड़ चुंबक का उपयोग किया जाता है। देखिए विद्युत चुंबक बनाने की बात की जा रही है तो क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी होगा, क्योंकि नर्म लो, नर्म लोहे का इस्तेमाल से विद्युत चुंबक बनाई जाती है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद में कहता है कि उच्चतर ताप पर कौन सी प्रक्रिया पूरी की जाती है। उच्चतर ताप यानी सबसे ज़्यादा जो ऊंची ताप होती है उस प्रक्रिया में किसका प्रक्रिया में उच्चतम ताप का यूज किया किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, नाभिकीय विखंडन में।
उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सत्रह को देखिए कि सौर ऊर्जा को सीधे विद्युत में बदलने वाली युक्ति को क्या कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी होगा, उसे सौर सेल कहते हैं, क्योंकि सौर ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में कौन बदलता है, तो सौर सेल बदलता है। उसके बाद में अगला सवाल, हालांकि ये दसवीं कक्षा में ये आपको न्यू क्वेश्चन लग रहा होगा, लेकिन ये भी क्वेश्चन काफ़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कहता है कि पवन विद्युत जनित में पवन की चाल कम से कम कितनी होनी चाहिए। देखिए ऑप्शन को देखिएगा तो आपको कोई भी इसमें आंसर नहीं मिलेगा, क्योंकि विद्युत पवन जनित में पवन की जो चाल होती है वो 15 किलोमीटर प्रति घंटा से ऊपर होनी चाहिए, और इस प्रकार से कोई भी ऑप्शन नहीं है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी होगा, इनमें से कोई नहीं। अब अगला सवाल क्वेश्चन उन्नीस को देखिए कि सेल का विद्युत वाहक बल होता है, यानी आपको बताना होगा कि सेल का जो विद्युत वाहक बल होता है वो कैसा होता है। तो वो होता है सेल द्वारा इकाई आवेश पे लगाया बल, लगाया गया बल को सेल विद्युत वाहक बल कहते हैं। तो क्वेश्चन उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, सेल द्वारा इकाई आवेश पे लगाया गया बल। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर बीस को देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर बीस कहता है घरेलू विद्युत परिपथ में मुख्य रूप से किसकी आपूर्ति की जाती है। पहला ऑप्शन प्रत्यावर्ती धारा, चरदिष्ट धारा, दिष्ट धारा या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, प्रत्यावर्ती धारा, क्योंकि घरेलू विद्युत परिपथ में मुख्य रूप से किसकी आपूर्ति होती है, तो ये प्रत्यावर्ती धारा की आपूर्ति होती है। और इसके बाद में कहता है कि वर्ण विक्षेपण असंभव है, यानी आपको बताना होगा कि वर्ण विक्षेपण जो होता है ये किन किन ऑप्शनों से संभव हो सकती है। तो देखिए इस प्रकार से एक प्रिज्म होता है। पहले हम लोग समझते हैं वर्ण विक्षेपण कहते किसे हैं। तो प्रिज्म पे जैसे प्रकाश पड़ता है तो ये सात रंगों में इस प्रकार से विभक्त हो जाता है। इसी सात रंगों में विभक्त होने की घटना को वर्ण विक्षेपण या वो स्पेक्ट्रम कहते हैं। तो हमें वर्ण विक्षेपण कहाँ से मिल जाएगा, यानी शीशा से, जल से बिल्कुल मिलेगा और निर्वात में भी मिल जाता है, लेकिन ये फाइबर में नहीं मिलता है। फाइबर पे यदि प्रकाश पड़ेगा भी तो इसका वर्ण विक्षेपण नहीं होगा। तो इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। अब अगला सवाल क्वेश्चन बाईस को देखिए कि वायु में रखा हुआ कांच का प्रिज्म आपतित किरण को मोड़ देता है। तो वायु में रखा गया जो कांच का जो प्रिज्म होता है ये आपतित किरण को किस प्रकार मोड़ देता है, तो ये क्या करता है कि आधार की ओर मोड़ देता है। किधर मोड़ता है जी, आधार की ओर मोड़ देता है। तो क्वेश्चन नंबर बाईस का राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन डी के साथ।
और इसके बाद में अगला सवाल यहाँ पे केमिस्ट्री यानी रसायन विज्ञान से लिया गया है और क्वेश्चन नंबर तेईस कहता है कि two Z N plus O two, Z N का मतलब जिंक होता है, ओ टू का मतलब ऑक्सीजन, यानी जिंक और ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो जेड एन ओ बनाता है यानी जिंक ऑक्साइड बनाता है। ये किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो यहाँ पे ध्यानपूर्वक देखिएगा तो इसमें जो ऑक्सीजन है इसका उपचयन हो रहा है, इसलिए ये आपका उपचयन अभिक्रिया हो जाएगा। उसके बाद में कहता है कि खाने वाला सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है। ये सवाल काफ़ी ही ज़्यादा सिंपल था, तो याद रखिएगा खाने वाला सोडा की बात की जाए या धोवन सोडा की बात की जाए, दोनों का आंसर अलग अलग होता है। धोवन सोडा का होता है N A two C O three sodium bicarbonate, लेकिन खाने वाला सोडा का नाम पूछा जाएगा तो N A H C O three यानी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है। तो ये आपका होता है खाने वाला सोडा। अगला सवाल कहता है कि कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली धातु कौन सी है? तो देखिए क्वेश्चन पच्चीस का राइट ऑप्शन बी हो जाएगा। कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली जो धातु है जी वो पारा होता है। अधातु की बात किया जाएगा तो क्या होगा? तो वैसे स्थिति में ब्रोमीन हो जाएगा। अब अगला सवाल कहता है कि आवर्त सारणी के शून्य समूह का तत्व कौन सा है? देखिए शून्य वर्ग तत्व में यदि आप गैस पेपर को खरीदे होंगे तो उसमें आपको एक प्रैक्टिकल टेबल देता है जिसमें सबसे पहला तत्व यहाँ पे helium, radon, xenon, neon, krypton इस प्रकार से होते हैं। तो शून्य वर्ग का तत्व यहाँ पे क्या होगा? तो एच ई यानी हीलियम हो जाएगा। अब अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सत्ताईस को देखिए तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस कहता है सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में मेथिल ऑरेंज का विलयन मिलाने पर विलयन का रंग परिवर्तित होकर निम्नलिखित में से कैसा हो जाएगा? अब देखिए सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट मतलब N A C O three का जलीय विलयन में यदि हम मेथिल ऑरेंज का विलयन मिला देंगे तो उसका जो रंग हो जाएगा जी वो पीला हो जाएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का राइट ऑप्शन ए होगा पीला। अब अगला सवाल क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस को देखिए कहता है कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस निम्नलिखित में से कौन सा होता है। काफ़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और मैट्रिक एग्जाम पेपर में ये क्वेश्चन बहुत ही बार देखने को मिला है। याद रखिएगा कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो उत्तरदायी गैस होता है वो सी ओ टू होता है। सी ओ टू मतलब कैल्शियम कार्बोनेट होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर उनतीस को देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन उनतीस कहता है गंधक की परमाणु संख्या कितनी होती है। देखिए गंधक को हम लोग सल्फर भी कहते हैं और गंधक भी कहते हैं। इसका संकेतिक चिन्ह एस होता है। इसका परमाणु संख्या की बात किया जाएगा तो सोलह होता है और इसका परमाणु द्रव्यमान बत्तीस होता है। तो यहाँ पे हमसे परमाणु द्रव्यमान तो नहीं पूछा गया है।
हमसे पूछा गया परमाणु संख्या, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन डी के साथ सोलह। उसके बाद में अगला सवाल कहता है कि अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का संचालन करता है क्योंकि अम्ल जल में, अम्ल जल में क्या करता है? अविलय होता है, इनमें से कोई नहीं, विलय होता है या आयनित होता है। तो क्वेश्चन तीस का सही जवाब क्या होगा? आप इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में चले जाइए और वहाँ पे जाकर क्वेश्चन तीस का राइट आंसर लिखे चले आइए। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही। आगे आने वाली वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर इकतीस से लेकर अस्सी तक के तमाम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों का सोल्यूशन करेंगे, जो कि आपके मॉडल पेपर में दिए गए तमाम क्वेश्चन हैं। ऐसे ही तमाम मॉडल पेपर का सोल्यूशन देखना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ऐसे ही आने वाली हर दसवीं कक्षा का इंपोर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो आप सभी को मिल सके और आप हमारे द्वारा बनाए गए तमाम वीवीआई क्वेश्चन का वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो हम जल्द मिलेंगे ऐसे ही दसवीं कक्षा का सभी सब्जेक्ट का वीवीआई ऑब्जेक्टिव तथा सब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।